हेलो दोस्तों, welcome to my channel technology India में आपका फिर से स्वागत है। मैं दीपक कुमार करता हूँ आप सभी का स्वागत इस नई वीडियो में। तो कि जैसा कि हम थंबनेल में देख ले हम इसके बारे में बात करने वाले हैं। तो गाइस हम बात करने वाले हैं एक एप्लीकेशन के बारे में। इस एप्लीकेशन का नाम है GPS camera map. आप लोग सर्च करोगे तो ये एप्लीकेशन आ जाएगी। तो बहुत सारे लोगों के माइंड में एक डाउट आ रहा है कि इस एप्लीकेशन को चलाना कैसे, कैसे यूज करना है, तो प्रॉपर हम यहाँ पे जानने वाले हैं। तो गाइस सबसे पहले चैनल पे नए हैं तो अपने चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल के घंटी भी दबा लो ताकि नए नए वीडियो को नोटिफिकेशन वगैरह जो है हमेशा मिलते रहे। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट और ले चलता हूँ आपको अपने मोबाइल फोन के स्क्रीन पे।
जैसे कि देख पा रहे होंगे कुछ इस तरह से इंटरफेस हमारा यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो चलिए हम जानते हैं कि gps map application क्या है। सबसे पहले तो हम यहाँ पे gps map camera application को यहाँ पे ओपन करते हैं। जैसे आप लोग भी इसे फर्स्ट टाइम यहाँ पे ओपन करोगे तो कुछ इस तरह से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे वर्जन 1.4 की यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। तो आप लोग जिस कैटेगरी से आपका लैंग्वेज है आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे कुछ इस तरह से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। ये एप्लीकेशन में आपको क्या करना है कि कुछ फोटोज़ को, किसी जगह का फोटो अगर आप लोग क्लिक करते हो तो ये आपका जो है ना कि वहाँ का लोकेशन बताता है कि ये फ़ोटो कहाँ की बनी गई है। सबसे पहले तो ये बात है। उसके बाद मैं यहाँ पे कैमरे के अलाउ कर देता हूँ लोकेशन, सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा आपको क्या करना है यहाँ पे मैं सेटिंग्स पे क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद क्या करूँगे, यहाँ पे आप लोग इसे परमिशन दे देना है, जो भी इसका परमिशन यहाँ पे आपसे मांग रहा है। तो सबसे पहले आपको कैमरा का यहाँ पे परमिशन देना होगा। तो चलिए हम यहाँ पे कैमरा का परमिशन दे देते हैं। डायरेक्ट यहाँ पे अलाउ भी कर सकते हो, लोकेशन का यहाँ पे दे देनी है। जैसे लोकेशन दे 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 देते हो तो कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, बैक कर देना है। बैक करोगे तो ये बटन जो है यहाँ पे दोनों ऑन हो जाएगा। यहाँ पे लाइव प्रूफ देख पा रहे होंगे। उसके बाद यहाँ पे फोटो लाइब्रेरी का एक्सेस यहाँ पे ये मांग रहा है, तो आपको इसे भी यहाँ पे इनेबल कर देना है। उसके बाद यहाँ पे अलाउ कर देना है। अलाउ जैसे यहाँ पे अलाउ कर देते हो तो यहाँ पे बोल रहा है कि अलाउ डन। तो जैसे कि सबसे पहले आप लोग चाहो तो अपने हिसाब से जिस फोटो को आप लोग यहाँ पे सिलेक्ट करोगे ये उसी फ़ोटोज़ का मतलब जो भी है ये आपसे ले लेगा, या फिर आप लोग अपने हिसाब से जिन फ़ोटो को यहाँ पे परमिशन देते हो, जिन जगहों का आपने फ़ोटो यहाँ पे क्लिक करके रखे हो, उसको आपको यहाँ पे इस प्लेस को सिलेक्ट करके यहाँ पे अलाउ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो फर्स्ट यहाँ पे बताता है कि आपको कैसे इसमें काम करना है। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे लाइव प्रूफ देख सकते हो कि फर्स्ट स्टेप जो डेटा है ये आपको बोलता है कि जो मैप है आप लोग एड्रेस वगैरह यहाँ पे टाइप कर सकते हो, या फिर स्टेप टू में यहाँ पे जो आपका डेटा वगैरह है वो ऑटोमेटिकली जो है ना एड्रेस डिटेल है जो कि आप लोग लाइव प्रूफ देख पा रहे होंगे। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ इस तरीके से एड्स वगैरह भी आ जाएगा, तो आपको इन एड्स को यहाँ पे कट कर लेना है। उसके बाद गाइज कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो उसके बाद यहाँ पे बोल रहे हैं कि आपका जो कैमरा है यहाँ पे ऑन, मतलब कि ऑन हो चुका है। तो ये मेरा जो एड्रेस है पूरा का पूरा एड्रेस गाइज मेरा यहाँ पे शो कर रहा है सबसे पहले तो।
तो देखो गाइज ये पूरा जो मेरा एड्रेस है ये बता दिया कि मैं कहाँ से हूँ। मैं जैसे ही इस वाले लोकेशन पे क्लिक करूँगा तो ये मेरा ये भी बता देगा कि मैं लाइव कहाँ से हूँ। तो अगर आपको किसी भी प्लेस, किसी भी जगह का आपको एड्रेस चाहिए तो उसको आपको क्लिक कर देना है, मतलब कि फ़ोटो एक क्लिक करना है। जैसे फ़ोटो आप लोग क्लिक करते हो तो क्या होगा ना कि गाइज ये आपका डिटेक्ट करके बता देगा कि वो फ़ोटो कहाँ की है या फिर कहाँ से है, वही सारी चीज़ें। बाकी इस एप्लीकेशन के अंदर आपको ज़्यादा कुछ नहीं मिलेगा। तो गाइज उम्मीद करता हूँ कि जो भी आपका डाउट कन, अ, मतलब कन्फ्यूजन था इस एप्लीकेशन से रिकॉर्डिंग, वो यहाँ पे दूर हो गया होगा। फिर भी अगर आपके माइंड में कोई डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट में पूछ सकते हो।
तो गाइस उम्मीद करता हूँ कि वीडियो जो है ना आपको अच्छा लगा होगा। तो इसी तरह की वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल की घंटी दबा लो ताकि नए नए वीडियो को नोटिफिकेशन वगैरह जो है हमेशा मिलते रहे और मिलते से न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।